दोस्तों, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि हमारी प्रैक्टिस में भी आते हैं और मुझे कमेंट करके भी ये बात मालूम करते रहते हैं कि हमारा वेट बहुत ज़्यादा कम है। यानी कि वो लोग ऐसे होते हैं कि उनके गाल भी पिचके से होते हैं, हाथ पैर भी बिल्कुल सूखे हुए से होते हैं, यहाँ तक कि उनके शरीर के अंदर कोई ताकत नहीं होती है। वो खाते पीते बहुत हैं लेकिन उनके शरीर को लग नहीं पाता है। और कुछ लोग तो ऐसे हैं कि जो खाना खाने के तुरंत बाद ही बाथरूम को भाग जाते हैं, उनका शरीर तो कभी बन ही नहीं सकता। फिर उसके बाद में वो लोग बाज़ार से कुछ दवाइयाँ उठाकर लाते हैं, कुछ टैबलेट है, कुछ कैप्सूल वो खाते हैं। उनके शरीर में उसका इफ़ेक्ट तो देखने को मिलते हैं बहुत ज़्यादा कम समय के लिए। शरीर फूलता है, गाल भी फूल जाते हैं, हाथ पैरों पे मांस भी आ जाता है, लेकिन उनके अंदर स्टेरॉइड्स होते हैं, ये बात उनको शायद मालूम नहीं होती है। जैसे ही वो लगातार इसको वो खाते रहते हैं तो उनका शरीर तो सही रहता है, लेकिन जैसे ही वो इसको छोड़ना शुरू करते हैं तो उनका शरीर पहले जैसी अवस्था में आ जाता है, जैसे पहला शरीर था, पहले से ज़्यादा, बल्कि हालत और ज़्यादा बेकार हो जाती है। अब वो चलते हैं तो हाँफने लगते हैं, दिल धड़कने लगता है, किडनी सही तरीके से काम नहीं करती है, सेक्सुअल लाइफ उनकी पूरी तरीके से ख़राब हो जाती है। अब इन स्टेरॉइड्स को आप अपनी बॉडी के अंदर डालते रहो तो ठीक है, अगर जब जिस दिन आपने डालना बंद कर दिया तो आपको बहुत सारे इफेक्ट इसके देखने को मिलते हैं। तो इसलिए मैं आप लोगों से पहले तो मैं यही रेकमेंड करना चाहता हूँ कि कुछ भी हो जाए, लेकिन ये जो मार्केट के जो प्रोडक्ट हैं, ये बाज़ार की जो चीज़ें हैं ना, जो गोली टैबलेट्स वगैरह, इनको बिल्कुल आप छोड़ दें, इनको खाना बंद कर दें। और दूसरी चीज़, आप नियमित रूप से जो चीज़ खाएं वो देखें अपनी बॉडी के अंदर कि वो लग पा रही है या नहीं लग पा रही है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि खाने के बाद तुरंत ही आपको बाथरूम की ओर भागना पड़ रहा हो। अगर ऐसा है तो पहले अपने पेट की ओर देखिए, अपना जो डाइजेशन सिस्टम है वो बेहतरीन कीजिए, पहले उसको ठीक कीजिए। अब यहाँ पर इस वीडियो में आप लोगों को, क्योंकि बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं, कुछ लोग ऐसे हैं कि वो हमारे यहाँ तक नहीं आ सकते अपना इलाज कराने के लिए, तो वो पूछते हैं कि आप कोई ऐसा ना ऐसा नेचुरल तरीका बता दीजिए कि जिसके जिसे करने के बाद में हम मोटे हो जाएं, हमारे गाल फूल जाएं, शरीर में ताकत आ जाए। तो एक बात आपको मैं बताना चाहता हूँ कि सिर्फ मोटा होना ही काफ़ी नहीं है, आपकी बॉडी के अंदर ताकत, स्टेमिना जब तक नहीं होगी तब तक उस मोटापे का भी कोई काम नहीं है। आप जल्दी हाँफने लगेंगे, आप चलेंगे तो आपसे चला नहीं जाएगा, या फिर बहुत जल्दी आपकी जो इंटरनल, जो आपके अंदर की जो चीज़ें हैं, यानी कि सेक्स लाइफ है, वो भी आपकी ख़राब हो जाएगी, आप गंजापन का शिकार हो जाएंगे। तो इसलिए इन स्टेरॉइड से बचें और नेचुरल चीज़ों को आप प्रयोग में लाएं। तो उन लोगों के लिए इस वीडियो में मैं एक ऐसा नुस्खा बताने वाला हूँ, एक ऐसा नेचुरल तरीका कि इसको आप करेंगे, आप इसको लगभग 45 दिन तक लगातार कर लीजिए। 45 दिन के बाद आप देखेंगे कि आपकी बॉडी के अंदर कितना वेट गेन हुआ है और आपकी बॉडी के अंदर ताकत आई है। यानी कि सिर्फ मोटापा नहीं, सिर्फ गाली नहीं फूले आपके, हाथ पैर मोटे नहीं हुए, बल्कि आपके शरीर के अंदर ताकत आई है, स्टेमिना आई है। तो ये चीज़ आप कर लें। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, बाज़ार जाना है। बाज़ार से जाने के बाद में आपको अश्वगंधा लेनी है लगभग 50 ग्राम, सतावर लेनी है आपको 50 ग्राम। ध्यान रहे ये जितनी भी मैं हर जड़ी बूटियाँ आप लोगों को बता रहा हूँ ये बिल्कुल ओरिजिनल होनी चाहिए, क्योंकि बाज़ार में बहुत सारी लोकल ओरिजिनल के नाम पर लोकल जड़ी बूटियाँ आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं और जब आप उनको इस्तेमाल करना शुरू करते हैं तो आपको कोई फ़र्क ही नहीं होता। फिर बोलते हैं कि हकीम साहब आपने कैसा नुस्खा बताया था वो काम ही नहीं करता। खैर मेरे साथ अभी तक ऐसा हुआ तो नहीं है, लेकिन आप लोग ये ज़रूर बोलोगे। इसलिए आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप मार्केट से जो भी हर्ब्स जड़ी बूटियाँ आप ख़रीद कर लाएँ वो बिल्कुल ओरिजिनल होनी चाहिए, चाहे भले से महंगी हो। आप अश्वगंधा आपको 50 ग्राम लेनी है, सतावर आपको 50 ग्राम लेनी है। पाउडर नहीं लेना है किसी भी कंपनी का, साबुत लेकर आनी है, ये आप लेकर आएँ। और आपको कोंच के बीज, कोंच के बीज लगभग 100 ग्राम और सोयाबीन के बीज 100 ग्राम, 100-100 ग्राम ये और 50-50 ग्राम वो। और आपको 1 ग्राम केसर, डिब्बी आती है 1 ग्राम की शुद्ध केसर की, जो असली वाला केसर हो वो आपको लेना है। आप इन सब चीज़ों को आप घर पर लेकर आएँ, आप इनको छाँव में सुखाएँ लगभग 3-4 दिन। जब ये पूरी तरीके से जब ये कुड़म हो जाएं, यानी कि बिल्कुल कुरकुरे हो जाएं, तो आप लोगों को क्या करना है, जो आपके कोंच के बीज आप लेकर आए हैं आप उनको शुद्ध कर लें। शुद्ध करने के तरीके आप यूट्यूब पे जाकर भी आप देख सकते हैं कि किस तरीके से कोंच के बीजों को शुद्ध किया जाता है। इसमें थोड़ी सी मेहनत तो लगेगी, लेकिन ये आपकी ज़िंदगी का सवाल है, आपकी बॉडी का सवाल है। आप अगर थोड़ी सी मेहनत नहीं कर सकते तो आपका शरीर आपका साथ नहीं दे सकता। तो आपको थोड़ी सी मेहनत करनी है। आपको कोंच के बीज शुद्ध करने के बाद में इन सारी चीज़ों को आपको ग्राइंडर में डालकर आपको पीस लेना है और आपको 250 ग्राम मिश्री भी लेकर आनी है साथ में इन सब चीज़ों के। आपको क्या करना है, ग्राइंडर में डालकर इन सारी चीज़ों को पीस लेना है। केसर को किसी खरल में डालने के बाद आप उसको जब पीसेंगे तो बिल्कुल लाल कलर हो जाएगा। आप उसको अलग से निकालने के बाद बाद में जब ये पाउडर बन के आपका तैयार हो जाए, किसी शीशी के अंदर भर के आप रख लें। उसके बाद में आप इस केसर को लें और उसके अंदर डालकर आप उसको मिला दें और ये आप अपने घर में रख लें। अब आपको करना क्या है, ये बहुत ज़्यादा ध्यान से आपको सुनने वाली बात है। आपको सुबह शाम, सुबह शाम एक एक चम्मच गुनगुना दूध लेना है आपको और उसके अंदर डाल के इसको घोल लेना है। और इसके अंदर मीठा करने के लिए चीनी बिल्कुल मत डालना। जो लोग चीनी डालते हैं तो उन लोगों को बताना चाहता हूँ कि चीनी आपकी बॉडी में इतना बड़ा नुकसान करती है कि इसके फ़ायदे तो होते नहीं बल्कि नुकसान बहुत ज़्यादा होते हैं। आपके खाने को हज़म नहीं होने देती है और जो चीज़ आप ये खा रहे हैं ना, अपनी बॉडी के अंदर डाल रहे हैं आप ये तगड़ा होने के लिए, अपनी बॉडी को अच्छा करने के लिए, बल्कि इसके और ज़्यादा जो बेनिफिट्स होते हैं, इसके जो न्यूट्रिशन होते हैं, वो चीनी कहीं ना कहीं ख़त्म कर देती है और डाइजेशन में भी ये असरदार नहीं होती है। तो इसलिए आपको करना क्या है, धागे वाली मिश्री लेनी है जो आप मार्केट से ख़रीद कर लाए हैं। आपको मीठा करना है तो धागे वाली मिश्री उसके अंदर डालें, उससे मीठा करें और सुबह शाम एक एक गिलास गुनगुने दूध के साथ ये पीना शुरू कर दें। और एक चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें, कुछ आदतें हैं वो अपनानी पड़ेंगी आपको। सुबह सुबह आप एक्सरसाइज ज़रूर करें, चाहे तो आप आधा घंटे के लिए एक्सरसाइज करें या 20 मिनट के लिए करें, आप एक्सरसाइज ज़रूर करें डेली। और एक्सरसाइज जैसे आप करें उसके बाद में आकर इस नुस्खे को आप इस्तेमाल करना शुरू कर दें। आप देखेंगे कि आपको तुरंत तो एकदम असर तो आप इसको देखना नहीं मिलेगा, लेकिन आपकी बॉडी के अंदर पहले दूसरे दिन से ही आपको ऐसा लगेगा कि हमारे बॉडी के अंदर जैसे करंट सा आ गया, जैसे ताकत सी बढ़ने लगी है, तो आपकी बॉडी के अंदर ताकत भी बढ़ेगी। लेकिन जो आपके चेहरे पे, आपकी बॉडी पे जो असर इसका दिखाई देगा वो विदिन लगभग पंद्रह दिन के बाद असर दिखना शुरू हो जाएगा, यानी कि आपकी बॉडी पंद्रह दिन के बाद वेट गेन करना शुरू कर देगी। आप इसको पैंतालीस दिन कर लें, दो महीने कर लें, कोई दिक्कत नहीं है, कोई इसके साइड इफेक्ट नहीं है, बल्कि आपका वेट गेन नेचुरली तरीके से होने लगेगा। अगर आपको ये शिकायत है कि आप इसको ले रहे हैं या फिर आपको गर्मी सी पैदा हो रही है आपके शरीर के अंदर, तो आप इसकी क्वांटिटी कम भी कर सकते हैं। और ध्यान रहे कि इसका इस्तेमाल पानी से बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि पानी से आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपकी बॉडी पे कुछ इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे दाने निकल आएंगे, गर्मी पैदा हो जाएगी। यानी कि आपको पानी के साथ नहीं लेना है, आप इसको दूध के साथ ही लें और निरंतर आप इसको पैंतालीस दिन से दो महीने तक करें। आप देखेंगे कि आपकी बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा वेट गेन हो चुका है और आपके शरीर के अंदर कोई भी चीज़ कमज़ोर नहीं होगी। यानी कि स्टेरॉइड्स डालने के बाद में, जो अंग्रेज़ी दवाइयाँ डालने के बाद में शरीर के अंदर जो कमज़ोरी आ रही थी, किडनी ख़राब हो रही थी, फेफड़े ख़राब हो रहे थे, दिल की धड़कनें तेज़ हो रही थी, ये सारी चीज़ें नहीं होंगी। नेचुरल तरीके से आप अपना वेट गेन कर पाएंगे और एक ताकत भी आपके अंदर आएगी। और ये वेट गेन ऐसा होगा कि कभी भी गिरेगा नहीं, आप कभी कमज़ोर नहीं पड़ेंगे। तो ये चीज़ें करें, नेचुरल तरीका अपनाएं। मैं हमेशा से कहता हूँ कि नेचुरल चीज़ों को ही अपनाना शुरू कर दें आज से। आप देखेंगे कि आप बहुत हद तक बहुत अच्छे हो जाएंगे और आपकी बॉडी भी वेट गेन करने लगेगी। अब बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जिनके शहर में ये जड़ी बूटियाँ हर्ब्स अवेलेबल नहीं हो पाती हैं, वो बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, तो उनके लिए भी एक सोल्यूशन है। आप हमारे यहाँ तक नहीं आ सकते, आप सामने से नहीं मिल सकते, अपने आप को दिखा नहीं सकते, ट्रीटमेंट नहीं करा सकते, तो आप एक काम करें, दिए हुए नंबर पे नीचे स्क्रीन पर नंबर चल रहे होंगे, आप इन पर कॉल करने के बाद में जो Mota hone ki जो dava होती है वो हमारे यहाँ से भी आप नेचुरली तरीके से हमारे यहाँ तैयार की जाती है, बिल्कुल ओरिजिनल जड़ी बूटियों के साथ में, तो आप हमारे यहाँ से भी मंगा सकते हैं। क्योंकि हमने अभी कुछ दिन पहले से ही कुरियर सेवा भी शुरू कर दी है, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स ऐसे आते थे लोगों के कि सर हम इतनी दूर नहीं आ सकते या फिर आकर ट्रीटमेंट नहीं करा सकते, और बहुत सारे लोगों के पास पैसे का अभाव भी होता है, पैसा नहीं होता है कि साहब इतनी दूर आएंगे तो हमारा बहुत ज़्यादा खर्चा होगा। तो आप एक काम करें, आप इन नंबर पर कॉल करने के बाद में आप अपना ऑर्डर लगा सकते हैं और आप इसे मंगाकर नेचुरल तरीके से आप इसी तरीके से दूध के साथ में इसको इस्तेमाल करना शुरू कर सकते हैं। और कोई भी क्वायरीज़ हो, कोई भी परामर्श लेना हो तो आप इस नंबर पर कॉल कर कर अधिक जानकारी भी ले सकते हैं। मैं हमेशा से यही कहना चाहता हूँ कि आयुर्वेद को अपनाओ, सौ साल तक जियोगे और बहुत अच्छी काया आपकी रहेगी। कोई भी आपकी एंजाइटी है, कोई भी प्रॉब्लम है तो आयुर्वेद से ठीक करने की सोचें, आप स्टेरॉइड्स अंग्रेजी दवाइयों की तरफ ना जाएं। ये मेरा आप लोगों से कहना है।